India का नाम बदलकर Bharat होने वाला है, यह मुद्दा ही कंप्लीटली बेसलेस है, जिसे ruling party और ऑपोजिशन अपने फायदे के लिए आग दे रही है ताकि इलेक्शंस के पहले आपका ध्यान असली मुद्दों से भटकाया जा सके। मुझे बस 5 मिनट देना and I will prove this to you. 18 July 2023 monsoon session चालू होने के बस 2 दिन पहले ऑपोजिशन पार्टीज ने INDIA नाम का अलायंस बनाया। 28 जुलाई 2023 यानी इंडिया अलायंस के बनने के ठीक 10 दिन बाद ruling party के राज्यसभा एमपी नरेश बंसल ने पार्लियामेंट में एक प्राइवेट मेंबर बिल इंट्रोड्यूस करके इंडिया का नाम बदलकर Bharat से रिप्लेस करने का प्रपोजल रखा।
देश का अंग्रेजी नाम इंडिया शब्द गुलामी की निशानी है। देश को मूल और प्रमाणिक नाम Bharat से ही मान्यता दी जानी चाहिए।
पर जरा आयरनी यहां पर देखो, इसके बाद भी पूरे अगस्त महीने में ऑपोजिशन या ruling party दोनों साइड्स बिल्कुल शांत थे। इनफैक्ट bharat vs india ऐसा कोई मुद्दा media में उठा ही नहीं था अंटिल 5 सितंबर 2023। इस तारीख को G20 summit के डिनर इनविटेशंस दिए गए और इन इनविटेशंस पर प्रेसिडेंट ऑफ Bharat मेंशन किया हुआ था। ऑल्सो इसी बीच दो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ब्रिक्स और ACN के इनविटेशन में भी indian पीएम को पीएम ऑफ Bharat मेंशन किया हुआ था। और बस इसके बाद तो दोनों ऑपोजिशन और रूलिंग पार्टीज के बीच एक जंग सा शुरू हो गया। अब यहां पर मजे की बात देखो फ्रेंड्स, गवर्नमेंट ने तो इस नेम चेंज के मुद्दे को बिल्कुल भी ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया है। उल्टा 6 सितंबर 2023 को पीएम modi ने पब्लिकली अपने मिनिस्टर्स को कहा कि Bharat शब्द से जुड़े किसी भी पॉलिटिक्स को बिल्कुल अवॉइड करो। बट वहीं पर ऑन the other hand बड़े ही स्लाइली उन्होंने पूरे G20 के हिस्ट्री में पहली बार Bharat इस नाम का टेबल टॉप लगाया, यहां तक कि इनविटेशंस में भी Bharat नाम लगाया। अब bjp के यूनियन मिनिस्टर्स ने इस मूव को कॉलोनियल स्लेवरी का निशान मिटाने वाला मूव बताया और bjp रूल स्टेट के सीएम ने तो अपना ऑफिशियल ट्विटर बायो पर भी इंडिया को Bharat से बदल दिया। सो अब यहां पर मैटर ऑफ फैक्ट यह है कि जब modi जी चाहते हैं कि हम इस नेम चेंज मुद्दे पर ध्यान ना दे तो पार्टी मेंबर्स इस मुद्दे को बार बार पब्लिकली क्यों उछाल रहे हैं? सेम खेल ऑपोजिशन खेल रही है। media के सामने राहुल गांधी ने कहा कि वो इस नाम से बिल्कुल ओके है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा लिखा है और दोनों नाम एक्सेप्टेबल है।
Perfectly happy with the names that we have in our constitution.
पर वहीं उनके ही पार्टी के एक सीनियर लीडर जयराम रमेश कहते हैं कि क्लियरली bjp द्वारा देश को तोड़ने की साजिश है।
और इस यूनियन ऑफ स्टेट्स पर ही आक्रमण हो रहा है।
एक और एक ऑपोजिशन अलायंस के मेंबर अरविंद केजरीवाल ने तो bjp पर यह इल्जाम लगा दिया कि हमने अपने 28 पार्टीज के अलायंस का नाम इंडिया क्या रख दिया, गवर्नमेंट ने तो देश का नाम ही बदल दिया। तो कल को मान लो हम अपने अलायंस का नाम Bharat रख देंगे तो bjp दोबारा से नाम बदल देगी।
पार्टियों का एक अलायंस बना है जिसका नाम इंडिया है, तो अगर किसी पार्टियों का अलायंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे।
देखो, सिंपल बात बताता हूं, इलेक्शन जीतने का फंडा 101 है कि अपनी अपनी ऑडियंस को, वोट बैंक को जितना हो सके एग्रेसिव रखना, पोलराइज्ड रखना, क्योंकि इसी से तो हम जैसी आम जनता को लड़कर झगड़कर अपने अपने साइड चुनकर वफादारी निभाने का मौका मिलता है। और इसीलिए ये डिबेट से बाहर उठते हैं और सबसे पहले तो ये समझते हैं कि क्या वाकई में इंडिया का नाम Bharat होने भी वाला है। देखो, अगर हम indian कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 1 को देखें तो उसमें क्लियरली ये मेंशन्ड है कि India that is Bharat is union of states. मतलब कि आप चाहे इंडिया बुलाओ या Bharat, दोनों एक दूसरे का ऑल्टरनेटिव नाम ही है। इवन सुप्रीम कोर्ट ने भी यही कहा था जब 2020 में इंडिया का नाम चेंज करके Bharat करो, ऐसा PIL SC में दर्ज हुआ था। तभी के chief justice of India S A Bobde ने PIL को यह कहकर डिसमिस कर दिया था कि Bharat और इंडिया के दोनों नाम कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी लिखे हुए और हम ऑलरेडी देश को Bharat बुलाते हैं। बेसिकली वो यही डिनोट कर रहे थे कि दोनों नाम इंटरचेंजेबल है। सो अब आता है वापस से वही सवाल फ्रेंड्स कि अगर दोनों नाम इंटरचेंजेबल है तो इस पर कंट्रोवर्सी खड़े होने वाला सवाल ही क्यों उठता है? वेल, कंट्रोवर्सी तो तब उठनी चाहिए ना जब indian गवर्नमेंट ने इंडिया ये नाम ही डिलीट करने का डिसीजन अगर ले लिया तो। सो फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, क्या ये इवन पॉसिबल भी है? वेल एब्सोल्युटली, indian गवर्नमेंट अगर चाहे तो ये कर सकती है under article 368 of Indian constitution. इसके लिए गवर्नमेंट को पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस यानी कि राज्यसभा और लोकसभा में नेम चेंज को लेकर बिल इंट्रोड्यूस करना होगा और उस बिल को हर हाउस से 2/3 मेजॉरिटी में पास करना होगा। बेसिकली बिल को पास होने के लिए लोकसभा में 356 वोट्स लगेंगे और राज्यसभा में 157 वोट्स। बट यहां पर एक कैच है। Well practically speaking NDA government के लोकसभा में सिर्फ 351 मेंबर्स हैं और राज्यसभा में सिर्फ 113 सीट्स। सो गवर्नमेंट अगर चाहे फिर भी उनको इंडिया ये वर्ड डिलीट करना काफी मुश्किल पड़ेगा। लेकिन कमिंग बैक टू Bharat का मामला, सो Bharat ये वर्ड ऑलरेडी आज नेशनली और इंटरनेशनली भी इंडिया के ऑल्टरनेट के जैसे ऑलरेडी यूज हो रहा है कई सारे ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स में। देखो, आज हमारे बाइपोलर इंडिया में ऐसे मुद्दों को भड़काकर इंडियंस को लेफ्ट और राइट ऐसे आइडियोलॉजीज में बांटकर आसानी से वोट्स जीते जा सकते हैं, दोनों ruling party और ऑपोजिशन द्वारा। इनफैक्ट ये पॉलिटिक्स का एक बहुत ही पुराना खेल है जिसे साइकोलॉजी में the bandwagon effect भी कहते हैं। The bandwagon effect basically एक ऐसा फिनोमिनन है जिसमें एक ग्रुप किसी चीज के बारे में हाइप क्रिएट करता है ताकि आपके दिमाग में एक फियर ऑफ मिसिंग आउट और सेंस ऑफ बिलोंगिंग क्रिएट हो जाए और आप उस इनर ग्रुप का हिस्सा बनने के लिए एग्रेसिव हो जाओ और रिजल्टेंटली आप पैशनेटली एक पार्टी या एक आइडियोलॉजी को सपोर्ट करने लग जाते हो।
इनफैक्ट इसी bandwagon effect का कई शॉर्ट सेलर्स भी प्रॉफिट कमाने के लिए यूज करते हैं, जैसे जॉर्ज सोरोस के केस में आपको याद होगा, इसमें अडानी के खिलाफ एक पर्सनल रिपोर्ट ने अचानक एक नेगेटिव वेव क्रिएट कर दिया। इन्वेस्टर्स धड़ाधड़ करके कंपनी से पैसे निकालते चले गए और अडानी ग्रुप के शेयर्स हेवीली गिरते चले गए। सिंपली कहे तो यही इफेक्ट ट्रेंड बना देता है जो बेसिकली एग्जिस्ट ही नहीं करता था, और लोग उस ट्रेंड को बस ब्लाइंडली फॉलो करते जाते हैं and it starts gaining more and more fuel and traction. ऐसे कई एग्जाम्पल्स हम देश में पास्ट में भी देख चुके हैं, लाइक कोविड वैक्सीन लेने से डेथ होती है और 2000 नोट बैन का जो हाइप क्रिएट हुआ था, जबकि पूरा मुद्दा यह था कि वो असल में डिसकंटिन्यूएंस था। और इसीलिए कई पॉलिटिकल एनालिस्ट का यह मानना है कि दोनों भी साइड्स, रूलिंग और opposition, Bharat versus India issue को अपकमिंग इलेक्शंस के लिए यूज कर रहे हैं। नेवरदलेस अगर इस मुद्दे को लॉजिकली देखा जाए तो क्या ये change from India to Bharat होना चाहिए या नहीं, इसके क्या एडवांटेजेस है, उसके क्या ड्रॉबैक्स है, इसी बात पर रूलिंग और ऑपोजिशन दोनों ने अपने आइडियाज को जस्टिफाई करने के लिए कुछ आर्ग्यूमेंट्स रखे। तो चलो हम दोनों पक्ष विपक्ष को सुन लेते हैं ताकि आप अपना डिसीजन रैशनली ले पाओ, इमोशनली भेड़ चाल का हिस्सा होकर नहीं, बल्कि दोनों पर्सपेक्टिव्स को कंसिडर करके। तो शुरू करते हैं रूलिंग साइड से। उन्होंने Bharat नाम के सपोर्ट में दो रीजंस दिए हैं। उसमें पहला है कॉलोनियल माइंडसेट को हटाना। सो पुरानिक समय से हमारे देश का नाम Bharat है, जिसका मेंशन हमें विष्णु पुराण में भी मिलता है। उसमें देश का प्रिसाइज लोकेशन मेंशन्ड है और इसीलिए 8 फेब 2022 को पीएम modi ने भी पार्लियामेंट में विष्णु पुराण को रिसाइट किया था।
यानी समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में जो देश है उसे Bharat कहते हैं।
और ऐसा भी कहा जाता है कि महाभारत के अनुसार Bharat जो पांडवास के एंसेस्टर्स थे उनके नाम पे कंट्री का नाम रखा गया है। और फिर 3rd century से ग्रीक समय इंडस के वजह से India इस नाम से बुलाने लगे और 16th century में मुगल्स ने देश का नाम हिंदुस्तान रखा। बट जैसे ही 17th century में ब्रिटिशर्स ने रूल करना शुरू किया तब उन्होंने देश को दोबारा से India बुलाया, क्योंकि उनके ग्रीक एंसेस्टर्स यही नाम यूज करते थे। और इसीलिए जो Bharat नाम के फेवर में है उनका कहना है कि India ये नाम हमें ब्रिटिशर्स ने दिया है, जो कि हमारे कॉलोनाइजर्स थे, जबकि हमारा असली और पौराणिक नाम Bharat है। बट असल में ना इससे भी एक इंटरेस्टिंग हिस्ट्री जुड़ी हुई है। जब हमें आजादी मिली तब हमारे पीएम नेहरू जी का यह मानना था कि India इस नाम के साथ पूरे indian सबकॉन्टिनेंट की हिस्टोरिकल और कल्चरल लेगेसी जुड़ी हुई है। इवन पाकिस्तान के कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना भी हमारे देश का India नाम रखने के खिलाफ थे। उनका यह मानना था कि अगर ये नाम हमें यानी कि इंडियंस को मिल गया तो सब पाकिस्तान को एक India में से कार्व्ड आउट देश ही बुलाएंगे और India को इसी नाम की वजह से सीधे indian सबकॉन्टिनेंट की लेगेसी से जोड़ा जाएगा। लेगेसी जैसे पूरा indian सबकॉन्टिनेंट रीजन India से ही कार्व्ड आउट है, जिसमें ये इतनी सारी कंट्रीज आती है। indian ओशन दुनिया की इकलौती ऐसी ओशन है जो किसी देश के नाम से नेम्ड है और बेसिकली India को हमेशा सुप्रीम माना जाएगा, जो कि सही में India का जियोपॉलिटिकल इन्फ्लुएंस बढ़ाने में काम भी आता है। और इसीलिए India नाम की इंपॉर्टेंस को समझते हुए 18 सितंबर 1949 को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में हमारे देश का क्या नाम रखना है, इस पे जब डिबेट हुई तब सबकी सहमति से India और Bharat दोनों को इंक्लूड करते हुए आर्टिकल 1 को फ्रेम किया गया। और बस इसीलिए ruling party के मेंबर्स का यह मानना है कि यह नाम हमें ब्रिटिशर्स ने दिया है और इस नाम को हटाने से हमारा कॉलोनियल स्लेवरी का पास्ट भी हट जाएगा।
Bharat से बदलकर India कर दिया। Bharat को Bharat ही बोला जाना चाहिए।
और उनका कहना यह है कि गवर्नमेंट ने इस चेंज की प्रोसेस को पिछले ही साल से शुरू कर दिया था। साल 2022 के इंडिपेंडेंस डे स्पीच में पीएम modi जी ने 5 प्रण लिए थे। इसमें दूसरा प्रण कॉलोनियल हिस्ट्री के हर एक निशानी को मिटाना था। इस प्रण के ठीक अगले महीने यानी कि सितंबर 2022 को हमारे आर्म्ड फोर्सेस के सालों पुराने British parade song abide with me को बदलकर indian सॉन्ग ए मेरे वतन के लोगों कर दिया गया और इंडिया गेट में जॉर्ज the fifth के स्टैचू को रिप्लेस करके नेताजी बोस के स्टैचू को लगाया जाने वाला है। ऐसे कई चेंजेस किए गए और किए जाने वाले हैं जिन्हें कॉलोनियल पास्ट का एक सिंबल माना जाता था। और इसी लायंस पर शायद indian गवर्नमेंट India इस वर्ड को रिप्लेस करना चाहती होगी, ऐसे कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है। अब ऑफ कोर्स हम कॉलोनियल मास्टर्स द्वारा दिए गए नेम को चेंज करते हैं तो हम कोई ऐसे पहली कंट्री नहीं होंगे जो अपने देश का नाम चेंज कर रहे हैं। ऑलरेडी ऐसे हमारे सबकॉन्टिनेंट में ही कई देश है जो नाम बदल चुके हैं। कंट्रीज लाइक म्यांमार जो पहले बर्मा हुआ करता था, सीलोन जो कि अब श्रीलंका हो चुका है, और सियाम जो कि अब थाईलैंड हो गया है। अब बात करते हैं दूसरे प्रो आर्ग्यूमेंट की जो कि ruling party मेंबर्स ने दिया है, वो ये है कि ऑपोजिशन खुद इसे डिमांड और एग्जीक्यूट कर चुका है। सो जब ऑपोजिशन खुद पावर में थे तब उन्होंने खुद कॉलोनियल पास्ट रहे सिटीज के नाम को बदला था। जैसे 1990 में शिवसेना ने बॉम्बे का नाम मुंबई कर दिया, 1963 में congress ने मद्रास को चेन्नई बना दिया, 2001 में सीपीएम ने कैलकट्टा का कोलकाता किया और 2005 में सेम congress ने बैंगलोर का बेंगलुरु कर दिया था। इवन 2012 में congress एमपी शांताराम नाइक ने 2 बार India का नाम Bharat करने के लिए एक प्राइवेट मेंबर बिल राज्यसभा में इंट्रोड्यूस किया था। और 2004 में India अलायंस की एक major political party Samajwadi party ने अपने टेन्योर में यूपी में सेम अमेंडमेंट पास किया था। एंड हेंस यहां पर ruling party का यह मानना है कि हम करें तो इसमें क्या गलत है। बट फ्रेंड्स, अब यहीं पर आता है दूसरे साइड में ऑपोजिशन के 3 मेजर आर्ग्यूमेंट्स कि ये नाम चेंज नहीं होना चाहिए। पहला काउंटर आर्ग्यूमेंट जो ऑपोजिशन दे रही है वो ये है कि ये पूरा india vs bharat मुद्दा गवर्नमेंट का 2024 इलेक्शन के लिए पॉलिटिकल मूव है और कुछ नहीं, क्योंकि साल 2015 में खुद bjp ruled central government ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ India को लिख कर दिया कि India को Bharat करने की कोई जरूरत नहीं है। जब सुप्रीम कोर्ट ने name change PIL पे गवर्नमेंट का स्टैंड मांगा था। पर जैसे ही 18 जुलाई 2023 को इंडिया अलायंस बनी, उसके बाद गवर्नमेंट अपनी बात से बदल गई। दूसरा काउंटर ऑपोजिशन ने यह दिया कि इस चेंज से एक्सचेकर यानी सरकारी तिजोरी पर हैवी बर्डन आएगा। उनके हिसाब से गवर्नमेंट अगर नेम चेंज करती है तो इसके लिए 14,000 करोड़ का खर्च होगा। इसका रेफरेंस उन्होंने South Africa based intellectual property lawyer Darren Oliver से लिया, जिनके फॉर्मूले को वर्ल्ड वाइड एक्सेप्ट किया जाता है। डैरन ये एस्टिमेट निकालने के लिए मल्टीनेशनल कंपनीज को बेस लेते हैं। उनके रीब्रांडिंग में मार्केटिंग कॉस्ट का 10% खर्च लगता है और मार्केटिंग कॉस्ट रेवेन्यू का 6% होता है। इसी फॉर्मूले को बेस पकड़कर डैरन ने indian रेवेन्यू जो कि 23.84 लाख करोड़ है उसे 0.06% से डिवाइड किया, तब रुपीस 14,304 करोड़ का अमाउंट आया। और इसे बैक करते हुए उन्होंने कहा कि इलाहाबाद सिटी को प्रयागराज करने में 300 करोड़ का खर्च लगा था, तो सोचो पूरे देश को कितना खर्च आएगा। बट इस पॉइंट का भी एक ऑल्टरनेट पर्सपेक्टिव यह है कि पहले तो क्या डैरन ओलिवर का एक कंपनी के एक्सपेंसेस को कंट्री लेवल पर एक्सट्रैपोलेट करना सही मेथड है, एंड सेकेंडली जैसे कि मैंने पहले बताया, गवर्नमेंट ऑलरेडी Bharat इस शब्द को ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स या कहीं पर भी लीगली यूज कर सकती है। तो as such there is no compulsion कि नेम चेंज होते ही सारे ऑर्गेनाइजेशंस को भी अपने नेम्स चेंज करने होंगे। अब ऑपोजिशन का तीसरा और आखिरी काउंटर है कि इंडिया पर आइडेंटिटी क्राइसिस आ सकता है। इंडिया से Bharat करने में हम पर एक बड़ा आइडेंटिटी क्राइसिस आ सकता है और इन टर्न इससे फाइनेंशियल लॉस हो सकता है। दरअसल इंडिया नेम चेंज होने से हमारे स्विफ्ट कोड्स चेंज हो जाएंगे, जिससे एनुअली इंडिया का 87 बिलियन डॉलर्स का मनी ट्रांसफर ठप पड़ सकता है, क्योंकि स्विफ्ट कोड्स बिल्कुल हमारे IFSC codes जैसे होते हैं जो इंटरनेशनली फंड ट्रांसफर करने के लिए यूज किए जाते हैं। सिंपली कहूं तो ये हमारे देश का इंटरनेशनल IFSC है और इसमें हर देश का unique 2 digit alpha numeric code होता है। फिलहाल हमारा कोड IN है, बट जस्ट सपोज हमारा नाम अगर Bharat हो जाता है तो हमारे लिए 2 डिजिट कोड अवेलेबल ही नहीं होगा, क्योंकि BH तो ऑलरेडी बहरीन को मिल गया है। वैसे ही BR की अगर बात करें तो ब्राजील ने ले लिया है, BA बैंजा लूका का है, BT Bhutan का है, और सेम क्राइसिस करेंसी और .bh web domains ढूंढने में भी होगा, क्योंकि करेंसी की अगर बात करें तो BNR से ब्रुनेई डॉलर को बुलाया जाता है और .in को चेंज करने के लिए या उसे रिप्लेस करने के लिए हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। .bh already Bahrain का है, सिमिलरली .br Brazil का है, .ba Bosnia and Herzegovina का और .bt Bhutan को मिला है। एंड हेंस हमें definitely identity crisis internationally face करना पड़ सकता है। नाउ इस पूरे इशू को मैंने होलिस्टिकली आपके सामने रख दिया है फ्रेंड्स। तो अब आप मुझे बताओ, ये सब जानकर आपको क्या लगता है कि क्या ये सही में सभी पार्टीज का बस इलेक्शन एजेंडा है या फिर इंडिया को Bharat नाम से रिप्लेस करना चाहिए और ये होगा आगे जाके? आपकी जो भी राय है नीचे कमेंट्स में लिखना। हाँ, हमें इंटरनेशनली कुछ इसके रेपरकशंस भुगतने पड़ सकते हैं, but did you know, talking about international repercussions, India की फॉरेन पॉलिसी आज के टाइम पे वन ऑफ the best है और इंडिया बहुत ही जल्द वर्ल्ड का स्विट्जरलैंड बनने वाला है। अब स्विट्जरलैंड क्यों? क्योंकि इंडिया ने स्विट्जरलैंड जैसी फॉरेन पॉलिसी अपनाई है जो इंडिया को बहुत फायदा दे रही है, और इसके बारे में मैंने डिटेल में कवर किया है इस वीडियो में। I highly recommend you check it out, क्योंकि करंट indian फॉरेन पॉलिसी के बारे में आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। इस वीडियो से कुछ भी नया सीखने मिला, एक लाइक जरूर ठोकना, and see you next time. Till then, stay curious, keep learning and keep growing. जय हिंद।